कोई गिवन लाइन किसी गिवन ellipse को बच्चों कट करती है, उसे टच करती है या उसके बाहर है, ये हमें जानना है। बच्चों हमें किसी लाइन की इक्वेशन गिवन है y equals to m x plus c और हमें कोई ellipse की भी इक्वेशन गिवन है और हमें पहचानना है कि ये लाइन इस ellipse को कट कर रही है, टच कर रही है या इसके बाहर है। हम क्या करें, हम बच्चों यहाँ पर दोनों की इक्वेशंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लेते हैं। हम यहाँ से y की वैल्यू निकालकर इसे ellipse की इक्वेशन में रख देते हैं और फिर हमें जो है बच्चों इन दोनों के इंटरसेक्शन पॉइंट्स मिल जाएंगे। भाई एक्चुअली में जब भी कभी हम दो कर्व्स की इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व करते हैं तो हमें उनके इंटरसेक्शन पॉइंट्स मिलते हैं। अब हम एल सी एम लेते हैं, बी स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे, बी स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे इंटू एक्स स्क्वायर और ए स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे और स्क्वायर को भी बच्चों हम लोग एक्सपांड कर लेंगे। M square x square plus two m c x plus c square और इस पूरे का डिनोमिनेटर जो आ रहा है बच्चों वो ए स्क्वायर बी स्क्वायर आ रहा है is equal to one. अब आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए और एक्स स्क्वायर वाले सभी टर्म्स को एक साथ लिख दीजिए। तो आप पाएंगे एक्स स्क्वायर के साथ में आएगा a square m square plus b square और साथ में बच्चों two m c a square into x। और फिर क्या करेंगे बच्चों, ए स्क्वायर कॉमन निकाल देते हैं तो उससे आपको मिल जाएगा क्या, उससे आपको मिलेगा बच्चों b square minus c square is equal to zero. So ये आपके पास में एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन x की आ गई बच्चों। This is a quadratic यानी कि वर्गात्मक इक्वेशन समीकरण हमारे पास में आ चुकी बच्चों, काहे में, x में। ऑब्वियसली इससे x की दो वैल्यूज हमें मिलेंगी, हमें दो वैल्यूज मिलेंगी। Let them be x one and x two. मैंने मान लिया बच्चों कि इस इक्वेशन के रूट्स हैं एक्स वन और एक्स टू, मान लेते हैं इस समीकरण के मूल में मान लेता हूं बच्चों एक्स वन और एक्स टू। सो आप जानते हैं बच्चों उन रूट्स का जो सम होगा वो क्या होगा, वो होगा माइनस बी अपॉन ए, और जबकि बी की वैल्यू क्या है बच्चों ये, और ए की वैल्यू है a square m square plus b square. और साथ में आप प्रोडक्ट ऑफ रूट्स निकालते हैं तो वो तो होता है साहब c upon ए, और c की वैल्यू क्या है बच्चों, यहाँ एक सेकेंड, यहाँ जब आपने a square का मल्टीप्लाई करा तो यहाँ पर c square तो प्लस में आएगा लेकिन b square minus में आएगा। ए स्क्वायर सी स्क्वायर उसके साथ में प्लस में, लेकिन बी स्क्वायर अब जब R H S L H S पे ले जाएंगे तो वो माइनस में हो जाएगा। तो थोड़ा सा मॉडिफिकेशन आप लोग कर लीजिएगा बच्चों। और मेरे ख्याल से आप लोग पहले ही भाप गए होंगे कि ये क्या साहब आप तो सर शुरुआत में ही गलती कर रहे हैं। भैया करते करते आपका दिमाग भटक जाए वो एक अलग बात है, लेकिन बिगिनिंग में भटके ये तो अच्छी बात नहीं है। एनीवेज हमारे पास में बच्चों यहाँ पर एक्स की दो वैल्यूज आएंगी, मे बी दोनों वैल्यूज रियल हैं, डिस्टिंक्ट है, रियल इक्वल है, मे बी इमेजिनरी है बच्चों, पर एक बात कंफर्म है कि दो वैल्यूज आएंगे और उनके सम जो होगा वो कुछ ऐसा होगा और प्रोडक्ट जो होगा वो कुछ ऐसा होगा।
अब इस इक्वेशन का डिस्क्रिमिनेंट अगर फाइंड आउट किया जाए बच्चों तो डिस्क्रिमिनेंट इस इक्वेशन का होगा two m c a square, मतलब b square minus four a c, और ए का काम यहाँ पर कर रहा है a square m square plus b square b square, और सी का काम यहाँ पर कर रहा है बच्चों a square into c square minus b square. भाई यदि आपने इसका डिस्क्रिमिनेंट फाइंड आउट किया तो वो होगा b square minus four a into c, यही कुछ होगा। एंड there after बच्चों आप जो है यहाँ पर टू का स्क्वायर है फोर, और फोर यहाँ पर भी है, तो फोर को कॉमन निकाल दीजिए, ये हो जाएगा m square c square a to the power four. भाई m square c square a to the power four minus, अभी यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो ए स्क्वायर एम स्क्वायर और ए स्क्वायर सी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा a to the power four m square c square. भाई a square m square a square c square, कुछ ऐसी पिक्चर बनेगी। फिर a square m square a square b square, so ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और a to the power four m square b square. Hope मैं सही जा रहा हूँ। और उसके बाद में साहब यहाँ पर माइनस आएगा a square b square c square, और फिर बच्चों यहाँ आपके पास में माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और a square b to the power four, कुछ ऐसी ही पिक्चर आएगी। और फोर तो भैया पूरा कॉमन आ चुका है। देखिए टू का स्क्वायर फोर यहाँ पर भी था, यहाँ पर भी था, कॉमन आ चुका बच्चों। इसका स्क्वायर किया, a square m square a square c square, ये हो गया a square m square into a square b square, कुछ ऐसा हो गया। और b square a square c square ऐसा कुछ होगा, माइनस आगे है बच्चों, और यह माइनस वापस से प्लस हो जाएगा और ऐसी पिक्चर आ जाएगी। अब यहाँ ये दोनों तो बच्चों एब्सोल्युटली इक्वल है, इसलिए दोनों कैंसिल हो जाएंगे, और बाकी का जो पोर्शन आपको नजर आ रहा है बच्चों उसमें से यदि आप देखें तो आपको क्या कॉमन निकलता हुआ दिखाई दे रहा है भाई, ए स्क्वायर यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, बी स्क्वायर भी माशाअल्लाह सभी जगह पर है, तो बहुत अच्छी बात है साहब, ए स्क्वायर भी कॉमन निकाल दिया और बी स्क्वायर भी कॉमन निकाल दिया। बच्चों बचेगा ए स्क्वायर एम स्क्वायर और साथ में इधर बचेगा बच्चों सी स्क्वायर और वहां बचेगा बच्चों बी स्क्वायर। ये डिस्क्रिमिनेंट आ गया बच्चों, इस वर्गात्मक समीकरण का विविक्त कर हमें प्राप्त हो चुका है और यही विविक्त कर हमें बताएगा कि लाइन ने कट करना है, टच करना है या कुछ भी नहीं करना। तो चलिए साहब अभी पहली कंडीशन मैं लेता हूं बच्चों की अगर लाइन ellipse के बाहर है, भाई लाइन ellipse के बाहर है तो उस केस में साहब यहाँ जो रूट्स आएंगे वो इमेजिनरी होंगे। भाई there is no intersection, there is no touching, so roots are imaginary. इस स्थिति में बच्चों जो समीकरण के मूल होंगे, इक्वेशन के जो रूट्स होंगे वो क्या होंगे, इमेजिनरी यानी कि काल्पनिक। और ये काल्पनिक होंगे बच्चों तो फिर डिस्क्रिमिनेंट जो आएगा, डिस्क्रिमिनेंट जो आएगा बच्चों वो कुछ ऐसा आएगा, डिस्क्रिमिनेंट लेस देन जीरो आएगा। एज सच अगर देखा जाए तो डिस्क्रिमिनेंट तो पूरा भाई, अगर रूट्स इमेजिनरी हैं, अगर रूट्स इमेजिनरी हैं तो ये पूरा four a square b square into a square m square plus b square minus c square, ये जो पूरा है बच्चों this has to be less than zero, इसकी पूरे की वैल्यू लेस देन जीरो होगी। अब यहाँ जो ब्रैकेट के बाहर वाला जो एक्सप्रेशन लिखा है बच्चों वो तो लाजमी है कि हमेशा पॉजिटिव होगा बच्चों, फोर फोर ही है, पॉजिटिव है, ए स्क्वायर भी पॉजिटिव, भाई ए नेगेटिव हो भी जाए तो भी ए स्क्वायर पॉजिटिव होगा। सच ए जो है बच्चों वो हाँ, जो होता है वो डिस्टेंस होती है तो वो भी हमेशा पॉजिटिव होती है, बट उसका स्क्वायर तो पॉजिटिव होगा, बी स्क्वायर भी पॉजिटिव होगा। सो अगर मैं इस पूरे एक्सप्रेशन को नेगेटिव करना चाहता हूं तो ये पूरा एक्सप्रेशन नेगेटिव तब ही हो पाएगा जब ये जो ब्रैकेट में जो टर्म लिखा है बच्चों ये लेस देन जीरो हो जाए, और ये लेस देन जीरो हो जाए तो a square m square plus b square minus c square has to be less than zero. So so, अगर आप चाहें तो इतना भी लिख सकते हैं साहब, ये वो कंडीशन है जिस कंडीशन में लाइन ने ellipse को कट भी नहीं करना, टच भी नहीं करना। और आप चाहें तो सी स्क्वायर को माइनस साइन वाले को आप आर एच एस पर लेकर आ जाएंगे तो आप पाएंगे साहब की a square m square plus b square की value less than c square है। इसकी जो वैल्यू आएगी बच्चों वो लेस देन सी स्क्वायर आएगी। So this is the condition, either you say this one और you say this one. So this is the desired condition for which line is outside the ellipse. एक बात है बच्चों, और दूसरी बात, अगर ये लाइन इसे टच करती है बच्चों, पहला केस था कि वो उसे उसके बाहर है, लेकिन अगर दूसरा केस बच्चों ये लाइन अगर उसको टच कर रही है, उसको स्पर्श कर रही है, तो उस स्थिति में this discriminant has to be zero. और डिस्क्रिमिनेंट होता है साहब four times of a square b square into a square m square plus b square minus c square और is equal to कितना बच्चों, जीरो। अगर ये लाइन इसको टच कर रही है तो this discriminant has to be zero, so that a square m square plus b square minus c square, क्योंकि भैया देखिए जो ब्रैकेट के बाहर वाला टर्म लिखा वो तो जीरो हो नहीं सकता, फोर भी जीरो नहीं है, ए भी जीरो नहीं है, बी भी जीरो नहीं है। ellipse की इक्वेशन में लाजमी है बच्चों कि डिनोमिनेटर में जो ए स्क्वायर है या बी स्क्वायर है, they can never be zero, denominator can never be zero. So that I can say बच्चों की a square m square plus b square is equals to c square. So what is the condition for which the given line is touching the given ellipse? Either you say in this way or you say in this way, or even you can say uh, uh, this is something that condition बच्चों जो आपको बताती है कि लाइन उसे टच कर रही है।
और तीसरा केस बच्चों, यदि ये लाइन इस ellipse को कट कर रही है, यदि ये रेखा बच्चों इस दीर्घवृत्त को प्रतिच्छेद कर रही है, तो डिस्क्रिमिनेंट जो होगा बच्चों वो मोर देन जीरो होगा। भाई इस केस में क्या होगा, टच कर रही है तो roots are real, roots are real and equal, मूल वास्तविक है और एक समान है। और इस केस में क्या होगा बच्चों, roots are real and are distinct, roots real भी होंगे और साथ में डिस्टिंक्ट भी होंगे, भिन्न भिन्न भी होंगे। अभी डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो कर दीजिए, सो बच्चों आपको मिल जाएगा four times of a square b square into a square m square plus b square minus c square, this has to be greater than zero. And इसको सॉल्व कर लीजिए बच्चों तो आपको मिल जाएगा a square m square plus b square minus c square की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो। भाई इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो कब होगा? जब ये दोनों पॉजिटिव हो या फिर ये दोनों नेगेटिव हो। भाई दो नंबर्स का प्रोडक्ट पॉजिटिव तब होता है जब वो दोनों पॉजिटिव हो या फिर वो दोनों नेगेटिव हो। लेकिन ये तो भैया नेगेटिव हो नहीं सकता, तो बची कुछ संभावना केवल इसी की है, तो this has to be greater than zero और ये ग्रेटर देन जीरो हो गया, मतलब ऐसी सिचुएशन बनेगी। So this is the condition for which the given line is cutting the given ellipse. And further भी मैं इसको लिख सकता हूं और चाहूं तो साहब आ, क्या लिख सकता हूं, a square m square plus b square की value greater than c square, और आप ऐसा लिख सकते हैं, स्क्वायर रूट वगैरह लेकर भी आप काम कर सकते हैं, otherwise this is the sufficient enough condition for the given line cutting the given ellipse. हमको अगर कोई दो कर्व्स के बारे में जानना है साहब कि वो एक दूसरे को कट कर रहे हैं, टच कर रहे हैं, एक दूसरे के बाहर है, तो हमारे पास में तरीका यही होता है बच्चों कि हम दोनों के इक्वेशंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व करते हैं। सर्कल के केस में बच्चों गिवन लाइन से गिवन सर्कल को कट कर रही, टच कर रही, उसके बाहर है, उसको पहचानने का एक तरीका और भी था। भाई ये तरीका तो था ही था, ये तो यत्र तत्र सर्वत्र लगता है, लग जाता है। लेकिन सर्कल के केस में आप एक और भी काम करते थे कि आप आ, सर्कल के केस में गिवन लाइन की सर्कल के सेंटर से परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालते थे और उसे रेडियस से कंपेयर करते थे, and finally we people could come to the conclusion whether the given line is cutting और टचिंग और not cutting, not touching. ये तरीका भी था आपके पास में, वो तरीका यहाँ नहीं यूज किया जा सकता बच्चों। क्यों? क्योंकि सर्कल के केस में सेंटर था, ellipse में भी सेंटर है। पैराबोला में तो चलो सेंटर था ही नहीं, बात ही खत्म कर दी थी। सर ellipse में सेंटर है, लेकिन दिक्कत ये बच्चों की सर्कल के केस में रेडियस हर जगह एक जैसी होती है, लेकिन यहाँ रेडियस अलग अलग होती है। भाई ellipse में रेडियस अलग अलग जगह पर अलग अलग होती है। ऑब्वियसली मेजर एक्सिस के समय पर रेडियस मैक्सिमम होती है और माइनर एक्सिस के समय पर रेडियस मिनिमम होती है। बच्चों जो सर्कल होता है वो और कुछ नहीं, वो ellipse का एक स्पेशल केस है, वो ellipse का एक स्पेशल केस है। अगर आपने किसी सर्कल को पकड़ के दबा दिया तो वो एक ellipse बन जाएगा, और ellipse को अगर मेजर एक्सिस की तरफ से दबा देंगे तो वो सर्कल बन जाएगा, और माइनर एक्सिस पर दबाएंगे बच्चों तो फिर वो और पतला ellipse होगा, और बहुत ज़्यादा ही किसी ellipse को दबा दिया जाएगा तो वो सिंपली एक स्ट्रेट लाइन हो जाएगी।
वो सिंपली एक स्ट्रेट लाइन हो जाएगी। तो आप कह सकते हैं बच्चों की जो स्ट्रेट लाइन है या जो सर्कल है ये ellipse के स्पेशल केस है। यदि आपने ellipse को मेजर एक्सिस से दबाया तो आपको सर्कल मिलेगा। यदि आपने यहाँ यूं कह लीजिए कि यदि आपने उसको माइनर एक्सिस के समय से आपने उसको पकड़ के खींच दिया तो भी भैया वो सर्कल बन जाएगा। ऐसे आप पकड़ के खींचेंगे तो वो सर्कल बन जाएगा। और यदि बच्चों मैं एक ellipse को दबाऊं, कहाँ पर दबाऊं, उसके माइनर एक्सिस की तरफ से दबाऊं तो वो एक लाइन बन जाती है बच्चों। अदरवाइज अभी तो मैं सर्कल और ellipse के बारे में बात करूं बच्चों तो आप देखेंगे यहाँ कि circle is special case of ellipse, circle is special case of ellipse. बच्चों अगर यहाँ मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस की लेंथ को बराबर कर दिया जाए, यदि इसके दीर्घाक्ष और लघु अक्ष की लंबाइयों को एक समान कर दिया जाए तो वो और कुछ नहीं बच्चों, वो आपको एक सर्कल ही मिलेगा। अगर आपने मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस की लेंथ को बराबर कर दिया तो आपको एक सर्कल मिलेगा। Circle is not circle is not you can say circle is a special case of ellipse when length of major axis and minor axis are equal. इसीलिए आप देखेंगे कि ellipse के केस में आप जो भी कुछ पढ़ेंगे या जो भी कुछ आपके पास में फार्मूले या एक्सप्रेशंस आएंगे वो सब कहीं ना कहीं सर्कल से मैच करते हुए होंगे। मैंने क्या कहा, ellipse के केस में हम जो भी कुछ पढ़ रहे हैं, अभी थोड़ा बहुत हम लोगों ने पढ़ा है या अभी हमको जो बाकी कुछ पढ़ना है, you will find that everything is very similar to what we we have already studied in case of circle. What I mean by this thing, let me tell. बच्चों मैं आपको जैसे बताऊं, आप सर्कल के केस में अगर आपके पास में सर्कल की इक्वेशन होती थी x square plus y square equals to a square, so वहां parametric coordinates होते थे बच्चों a cos theta a sine theta होते थे बच्चों, a cos theta a sine theta. लेकिन अगर ellipse है तो उस केस में क्या होते थे parametric coordinates, a cos theta b sine theta, a cos theta b sine theta, यही थे। आप लोगों ने देखा वहां पर थीटा का मतलब क्या, एक्सेंट्रिक एंगल, एक्सेंट्रिक एंगल कहां, जो ऑक्सिलरी सर्कल पर बनता है। तो आप देखिए, आप यहाँ ellipse के केस में अगर सीधी सीधी बात है, अगर ellipse के मैं इक्वेशन में अगर b की जगह a place कर दूं, b की जगह a place कीजिए, अगर आपने ellipse के इक्वेशन में बच्चों b की जगह a place कर दिया तो आपको मिलेगी कुछ ऐसी पिक्चर, और जिसको फर्दर सॉल्व करने पर आपको मिलेगी कुछ ऐसी पिक्चर। तो ये क्या है, ये और कुछ नहीं बच्चों, ये सर्कल की इक्वेशन है। So I repeat, circle is nothing but the special case of an ellipse when the length of major axis and minor axis are equal. आप देखेंगे ellipse में जो भी कुछ रिजल्ट्स हमारे सामने आने हैं वहां पर यदि मैं b की जगह a place कर दूंगा तो वही सब कुछ मिलने लग जाएगा जो सर्कल में मिला था। जैसे ellipse में आपको parametric coordinates ये मिले, अब अगर मैं b की जगह a put कर दूं तो यही मिलेगा। यदि मैंने ellipse की इक्वेशन में b की जगह a put कर दिया तो सर्कल मिलता है मिलता है। यदि ellipse की इक्वेशन में मैंने जो parametric coordinates थे अगर b की जगह a put कर दिया तो वही सर्कल के parametric coordinates मिले। यस, ये नोट डाउन कर लीजिएगा बच्चों, काम की बात है, और ये सब कुछ भी नोट डाउन कर लीजिएगा। और मैं अपनी कहानी को आगे बढ़ाता हूँ, मैं फिर बोलता हूँ बच्चों, आपने वहां जो भी कुछ पढ़ा था सर्कल में वो सब ellipse का स्पेशल केस था। कैसे? यदि मैं ellipse के केस में बच्चों बी की जगह पर ए रख दूं, ellipse के केस में बी की जगह ए रख दूं, तो आप minus two m c a square upon a square m square a square m square plus one plus a square ऐसा पाएंगे। भाई अगर आपने बी की जगह ए प्लेस कर दिया, if you put B की जगह पर ए रख देते हो तो ये जो है सम ऑफ रूट्स आएगा बच्चों। आप देखिए अगर आपने बी की जगह ए रख दिया तो ये जो इक्वेशन बनेगी ये इक्वेशन बिल्कुल वैसी ही बनेगी जैसी सर्कल में आई थी बच्चों। आप चाहें तो बी की जगह ए रखकर देखिए और आप पन्ने पलटा कर देखिए अपनी कॉपी के, आपको वही मिलेगा जो सर्कल में मिला था। और चलिए वो भी छोड़िए, अभी तो सम ऑफ रूट्स अगर आप निकाले तो वहां पर भी आपने देखा, अभी यहाँ पर ए स्क्वायर ऊपर नीचे से कॉमन निकाल के कैंसिल हो जाएगा। ए स्क्वायर ऊपर नीचे से कॉमन कैंसिल होने के बाद फाइनली आपको क्या मिलेगा बच्चों, फाइनली आपको मिलेगा minus two times of m into c upon m square plus one. और जरा अपनी कॉपी के पन्ने पलटा कर पर देखिए या फिर अपनी याददाश्त को थोड़ा सा पीछे की तरफ लेकर जाइए, आप देखेंगे वहां पर यही रिजल्ट आया था। कहां पर? सर्कल में। लाइकवाइज अगर मैं डिस्क्रिमिनेंट के बारे में बात करूं तो वहां जो डिस्क्रिमिनेंट का एक्सप्रेशन आया था, वहां जो डिस्क्रिमिनेंट का एक्सप्रेशन आया था मैं वो बताता हूं बच्चों, पर पहले उससे पहले ये नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा भाई। यदि आप वहां पर देखेंगे तो आपको वहां जो डिस्क्रिमिनेंट का एक्सप्रेशन आया था बच्चों वो four a to the power four into इसमें से ये a square m square minus a square plus b ना माइनस सी स्क्वायर और बी की जगह ए पुट कर देते हैं तो इन दोनों में से ए स्क्वायर कॉमन आ जाएगा। फाइनली आएगा बच्चों four a to the power four और ये जो ब्रैकेट लिखी है इसमें से ए स्क्वायर कॉमन निकाल देते हैं तो आपको मिलेगा one plus m square minus c square. Ditto वही एक्सप्रेशन आ रहा बाबा जो उधर आ रहा था, किधर? सर्कल के केस में वही आ रहा है, आप देख लीजिए। और फिर वहां पर जो कंडीशन आई थी कि लाइन अगर कट भी नहीं कर रही सर्कल को, तो आपके पास में जो रिलेशन आया था वो आया था a square into one plus m square less than c square. आप जरा ध्यान कीजिए, अगर लाइन कट भी नहीं कर रही थी तो ये रिलेशन आया था। और वो क्यों आया? क्योंकि आपने बी स्क्वायर की जगह ए स्क्वायर पुट कर दिया। भाई आपने एक्चुअली बी की जगह ए पुट किया, तो बी की जगह ए पुट कर देने से ये a square m square plus a square minus c square होगा, और ए स्क्वायर कॉमन निकाल देने के बाद वही, या फिर यूं कह दीजिए यहां बी की जगह ए पुट कर दीजिए, यही रिलेशन आ रहा बाबा आ रहा है। अगली बात, यदि टच कर रही है तो टच कर रही है तो वहां पर जो कंडीशन आई थी मैं याद दिला दूं बच्चों, अगर आपने बी की जगह पर ए रख दिया, क्या रख दिया बच्चों, बी की जगह पर ए, तो आपको जो रिलेशन मिलेगा सी के लिए बच्चों वो मिलेगा कुछ ऐसा। और यदि आपको याद हो तो वहां पर टच करने की कंडीशन यही देखी थी आपने, यही कंडीशन देखी थी, याद होना चाहिए मेरे ख्याल से, पन्ने भी नहीं पलटाना चाहिए क्योंकि टेंजेंसी की कंडीशन तो साहब बहुत महत्वपूर्ण थी।
और अगर लाइन कट कर रही है, उसे प्रतिच्छेद कर रही है, तो आप यहाँ पर बच्चों जो है बी स्क्वायर की जगह ए स्क्वायर रखना है, आपको बी स्क्वायर की जगह ए स्क्वायर रख देंगे तो आपको ये मिलेगा, और इसमें से ए स्क्वायर कॉमन निकाल देंगे तो आपको बच्चों ये कुछ ऐसा मिल जाएगा। सो ये कंडीशन थी काहे की कि गिवन लाइन गिवन सर्कल को प्रतिच्छेद कर रही है, उसे कट कर रही है, उसको उसको दो पॉइंट्स पे काटते हुए जा रही है। ये सब कुछ आपने पढ़ा है, मैं जस्ट एक बार रिकॉल करा रहा हूं। I am telling you once again बच्चों, whatever you have dealt in case of ellipse और whatever you are going to deal with, you will find this is absolutely same as we have already gone through in case of circle. If you put B equals to A, then ellipse will be turned into a circle. Note down कर लीजिएगा। चलिए, और सब कुछ बच्चों तो ये सब मैंने आपको समझाने के लिए, आपको बस केवल बताने के लिए ये बात बताई है बच्चों कि हाँ साहब, सर्कल ellipse का ही एक स्पेशल केस होता है। दीर्घवृत्त जो है बच्चों उसी से ही बनता है सर्कल। एनीवेज, अब मैं अगर ये जानना चाहता हूं कि चलिए लाइन कब कट कर रही है, वो मैंने निकाल दिया। अब मैं अगर इस इंटरसेप्ट पार्ट की लेंथ फाइंड आउट करना चाहूं कि ये कॉर्ड की लेंथ क्या होगी, तो चलिए साहब कर लेते हैं। आपने मान लिया कि साहब गिवन ellipse को गिवन लाइन दो पॉइंट्स पर कट कर रही है, एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये है। Let the coordinates of point A are x one y one and that of B are x two y two. भाई ए के निर्देशांक मैंने क्या मान लिए, एक्स वन वाई वन, और बी के एक्स टू वाई टू मान लिए, तो सम ऑफ रूट्स ये होगा, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स ये होगा, लाजमी है। अब आप एक काम करें, इससे एक्स वन या x two minus x one निकाला, तो x two minus x one क्या होगा, वो बड़ी सड़ी सी बात है बच्चों, वो आपको पता है, x one plus x two का whole square minus four times of x one x two. भैया सच इस कॉर्ड की लेंथ अगर मैं फाइंड आउट करना चाहता हूं तो क्या करूं, मैं दोनों पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स निकाल दूं, एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू। अगर आपको दोनों पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स मालूम पड़ गए तो ऑब्वियसली बात है उनके बीच में डिस्टेंस फार्मूला लगाएंगे, आपको उन दोनों के बीच की डिस्टेंस भी मालूम पड़ जाएगी। लेकिन आप अगर उनके कोऑर्डिनेट्स आपको नहीं भी मालूम पड़ते तब भी आपका काम होगा, क्योंकि आपको तो x one x two y one y two नहीं, आपको x two minus x one और y two minus y one चाहिए, और उसी तहत मैं ये काम कर रहा हूँ। और x one plus x two का square, x one plus x two का स्क्वायर करेंगे बच्चों, सो वो आपके पास में आ जाएगा क्या, four m square c square a to the power four, और अपॉन में बच्चों a square m square plus b square का स्क्वायर। भाई आपने स्क्वायर किया, आपने इसका स्क्वायर किया, आपने इसका स्क्वायर किया, आपको क्या मिलेगा, जब आप यहाँ पर x one plus x two, भाई x one plus x two का स्क्वायर करेंगे तो माइनस का स्क्वायर प्लस हो गया, टू का स्क्वायर फोर, बाकी भी आपको समझ में आ चुका होगा। और four times of Four times of a square into c square minus b square over a square m square plus b square. So ये x two minus x one आएगा। और अभी कुछ कॉमन आ रहा है बच्चों दोनों में से, हाँ क्या कॉमन आ रहा है, फोर दोनों में है, ए स्क्वायर दोनों में है, तो रूट के बाहर निकाल लीजिए, फोर ए हो जाएगा। और यहाँ पर एम स्क्वायर है, सी स्क्वायर है, ए स्क्वायर है, माइनस एक मिनट, फोर को बाहर निकालेंगे तो वो रूट के बाहर आकर टू हो जाएगा, और ए स्क्वायर निकाल देंगे तो इधर एम स्क्वायर बचा, सी स्क्वायर बचा, ए स्क्वायर बचा, और यहाँ से ए स्क्वायर चला गया तो बचा क्या बचा, C square minus b square. लेकिन साथ में एल सी एम भी तो लेना पड़ेगा आपको, एल सी एम भी लेना पड़ेगा, c square minus b square, और यहाँ ये इसका स्क्वायर है और यहाँ पर ये केवल ऐसा है, so this has to be multiplied over there, a square m square plus b square, और पूरे के डिनोमिनेटर में क्या बच्चों, पूरे के डिनोमिनेटर में आएगा a square m square plus b square और उसका भी स्क्वायर कर लीजिएगा यहाँ तक। एंड there after एक बात एक साथ ही कॉपी कर लीजिएगा, अभी क्यों करें है ना साहब, जो हम हमेशा करते हैं कि हम लोग इकट्ठा एक बार समझ लेते हैं उसके बाद में एक साथ उसे कॉपी करते हैं। भाई हम यहाँ पर ये निकालना चाहते हैं कि अगर लाइन ने कट किया तो उसकी कंडीशन क्या, वो तो बाकायदा आप निकाल चुके हो, लेकिन अब आपको ये पहचानना है कि साहब अगर कट किया है तो उस कॉर्ड की लेंथ क्या है। तो अभी चलिए साहब, ये तो ये रूट के बाहर आ जाएगा तो two a over a square m square plus b square, और बच्चों बाकी जो रूट बचा यहाँ तो m square c square a square है, और यहाँ पर इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो a square m square c square, फिर माइनस सी स्क्वायर का इसमें मल्टीप्लाई होगा तो वो प्लस हो जाएगा बच्चों सी स्क्वायर बी स्क्वायर, और फिर ये माइनस माइनस प्लस और क्या हो गया प्लस माइनस माइनस प्लस होने के बाद बी स्क्वायर इंटू ये तो minus b square a square m square, और फिर माइनस माइनस प्लस और वापस से b to the power four. क्या मैंने सही किया है भाई? Minus c square a square m square ये आएगा, और minus c square into b square, ये तो माइनस का होगा प्लस का ही होगा भाई, minus c square into b square, बिल्कुल ठीक बात है, माइनस माइनस प्लस हो गया, बी स्क्वायर इंटू ये आ गया, और यहाँ पर ये अभी कुछ कैंसिल हो रहा है, ऑफकोर्स ये दोनों कैंसिल हो रहे हैं, और इस पूरे एक्सप्रेशन में से यदि आप देखें बच्चों तो बी स्क्वायर कॉमन आ रहा है, और बी स्क्वायर कॉमन आने के बाद रूट के बाहर आकर वो हो जाएगा बच्चों बी, और ये तो a square m square plus b square है। डिनोमिनेटर में से मैंने यदि क्या कॉमन निकाल दिया बच्चों, बी स्क्वायर, यदि मैंने डिनोमिनेटर में से बी स्क्वायर कॉमन निकाल दिया है तो आपको क्या मिला, आपको मिला एक सेकंड, बी स्क्वायर कॉमन निकल जाने के बाद बच्चों बचा a square m square A square M square और प्लस, यार कहीं ना कहीं कुछ आ, मुझे लग रहा है कि मैंने कुछ गलती करी है। क्या गलती करी है? ए स्क्वायर एम स्क्वायर है प्लस बी स्क्वायर, यहाँ माइनस की जगह मुझे लग रहा है प्लस आना चाहिए भाई, minus minus plus, yes yes, गलती करना मेरी आदत है, पर गलती को सुधार लें तो अच्छी बात है बच्चों। ये B square minus A square, उससे वही सिमेट्रिक फॉर्म बन गई जो वहां पर थी। यस, सो ये अभी आपके पास है बच्चों x two minus x one आया है भाई, यहाँ ये माइनस माइनस प्लस होगा ना, और ये माइनस माइनस फिर से प्लस हो जाएगा, तो ये एक छोटी सी गलती थी जो मैंने सुधार ली। ये आपके पास में बच्चों x two minus x one आया है, अभी लेंथ नहीं आई है, अभी लेंथ निकालना है कॉर्ड की बच्चों, तो फिर मैं क्या करूं, फिर मैं अभी x two minus x one आने के बाद अब ये जो पॉइंट्स है बच्चों ये ellipse पर भी लाई कर रहे हैं और पैराबोला सॉरी लाइन पर भी लाई कर रहे हैं। सो आप एक काम करें, ellipse की इक्वेशन में रखना इन्हें थोड़ा सा घातक साबित हो सकता है, क्योंकि ellipse एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। और भी कारण है भाई, ellipse में एक ही एक्स के लिए दो अलग अलग वाई होंगे, क्योंकि जो एक्स कोऑर्डिनेट इस पॉइंट का होगा वही एक्स कोऑर्डिनेट उससे पास होने वाले डबल ऑर्डिनेट पर भी होगा, जो एक्स कोऑर्डिनेट इस पॉइंट का होगा वही एक्स कोऑर्डिनेट इसका भी होगा। तो आपको एक्स की एक ही वैल्यू रखने पर वाई की दो वैल्यू मिलेगी, फिर आपको पहचानना पड़ेगा कि उनमें से कौन सी वैल्यू वैल्यू ऐसी है जो इंटरसेक्शन है और कौन सी नहीं है। मेरे कहने का तात्पर्य आप शायद समझ पा रहे होंगे। भाई एक्स की जो वैल्यूज आई, अब इनसे मैं y की वैल्यूज फाइंड आउट कर सकता हूं, पर अगर मैं इसको y की वैल्यूज को फाइंड आउट करना है तो ऑब्वियसली मैं इस x की वैल्यू, इन x की वैल्यूज को या तो मैं ellipse की इक्वेशन में रखूँ या लाइन में। ellipse में रखता हूँ तो for the single x I will have two y. अब उनमें से क्योंकि एक ही x के दो y होंगे, उनमें से एक तो ऐसा होगा जो ellipse पर होगा, दूसरा नहीं होगा, दो सॉरी दोनों ellipse पर होंगे, लेकिन एक ऐसा होगा जो इंटरसेक्शन होगा और एक नहीं होगा। सो बेटर आपके पास में ये है कि आप एक काम करें, ये जो x की वैल्यूज आई है इसे आप लाइन की इक्वेशन में रखें। लाइन की इक्वेशन में रखने से फ़ायदा ये होगा कि जो x line पर होगा वही होगा, एक ही x के लिए y की दो वैल्यूज लाइन पर आ जाएं वो संभव नहीं है, because line पर हर पॉइंट अपने आप में यूनिक होता है, हर पॉइंट यूनिक होता है। और एक और दूसरी तरह से यूं भी समझाया जा सकता है इसको कि साहब बेटा लाइन की इक्वेशन लीनियर है, सॉल्व जल्दी हो जाएगी, ellipse की इक्वेशन को सॉल्व करेगा तो थोड़ी सी टाइम लगेगा। सर बहुत अच्छी बात है, सर लाइन की इक्वेशन लीनियर है, टाइम कम लगेगा, ellipse की इक्वेशन क्वाड्रेटिक है, सॉल्व करने में टाइम ज़्यादा लगेगा। लेकिन मेन बात जो मैंने आपको इससे पहले बोली ना वो है कौन सी, for single x you have two values of y as far as ellipse is concern, but as far as line for single value of x there is unique value of y as well. So आप ये जो पॉइंट है एक्स वन वाई वन वो लाइन पर भी लाई कर रहे हैं तो लाइन की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। भाई जब x की वैल्यू एक्स वन है तो y की वैल्यू वाई वन है। इसी तरह से अभी ये आपके पास में एक है और ये दो है। आप एक काम करें बच्चों, दो में से पहले को माइनस कर दीजिए, माइनस कर देंगे बच्चों तो y two minus y one की वैल्यू c से c cancel हो जाने के बाद आपके पास में आ जाएगी m into x two minus x one. अब आपको उस कॉर्ड ए बी की लेंथ फाइंड आउट करनी है जो कि आप डिस्टेंस फार्मूला लगा कर कर सकते हैं, x two minus x one का square plus y two minus y one का square. And my dear students, as far as the value of y two minus y one is concerned, that is given by m into x two minus x one. So you need to place over here m into x two minus x one और फिर m into x two minus x one रख देंगे तो ये x two minus x one का स्क्वायर बाहर आ जाएगा जो कि रूट के बाहर x two minus x one हो जाएगा और, और यहाँ पर बच्चों कुछ ऐसा आएगा। मेरे कहने का मतलब क्या था आपको समझ में आया होगा। यहाँ y two minus y one की जगह पर आप रख दीजिए बच्चों m into x two minus x one और x two minus x one का स्क्वायर यहाँ पर भी है यहाँ पर भी है, वो कॉमन आ जाएगा रूट के बाहर, वो x two minus x one हो जाएगा। Finally x two minus x one की वैल्यू यहाँ रख दीजिए सो that आपको कॉर्ड की जो लेंथ मिलेगी बच्चों वो मिलेगी two a b upon a square m square plus b square under the root of a square m square plus b square minus c square into one plus m square. और ये पूरा एक्सप्रेशन आपके पास जो आ रहा है, ये कॉर्ड की लेंथ जो आ रही है बच्चों, यदि आप ध्यान करें यहां पर अगर आप b की जगह a रख दें, यदि आप इस इक्वेशन में बच्चों b की जगह a रख दें तो आप पाएंगे कि ये वही कॉर्ड की लेंथ है जो सर्कल में भी आई थी। अगर b की जगह a रख दिया तो a square से a square cancel हो जाएगा और वही का वही एक्सप्रेशन आएगा। आप रख कर देखिए और सर्कल वाले एक्सप्रेशन को जरा याद कीजिए या पन्ने पलटा लीजिए अगर आपको स्मरण नहीं हो, और पर स्मरण होना चाहिए। तो बच्चों मैं बार बार बोल रहा हूँ, जो कुछ आप लोग ellipse में पढ़ रहे हैं या पढ़ेंगे या पढ़ चुके हैं वो सब में अगर b की जगह a रख देंगे तो आपको वही सब चीज़ें मिलने लग जाएंगी बच्चों जो सर्कल में मिला करती थी। तो ये कॉर्ड की लेंथ भी याद रखिए, नोट डाउन कर लीजिए। चलिए अब हम लोग बच्चों, अब हमारा जो मेन एम्फेसाइज होगा वो रहेगा टचिंग वाली कंडीशन पर। पर उससे पहले उससे पहले बच्चों आप ये नोट डाउन कर लीजिए सब कुछ, बाकी का तो आप कर ही चुके होंगे। चलिए अब हम लोग बात करते हैं साहब कि कब ये लाइन इसको टच करती है। तो टच करती है तो उसकी कंडीशन आप लोग निकाल चुके हो साहब, कब लाइन टच करेगी, जब डिस्क्रिमिनेंट जीरो होगा। और उससे आपके पास में ये देखिए, ये गिवन लाइन, गिवन लाइन इसे कब टच कर रही है, तो टच जब कर रही है साहब तो c की वैल्यू क्या आ रही है, plus minus under the root of a square m square plus b square minus c square. अभी थोड़ी देर पहले मैंने ये लिख चुका हूँ बच्चों, आ, एक मिनट। c की वैल्यू क्या आ रही थी, plus minus under the root of a square m square plus b square, ये कंडीशन आ रही थी बच्चों। स्पर्श रेखा अगर है, अगर टच कर रही है तो उसकी कंडीशन यही कुछ थी, यस। अब आपको ये तो टच करने की कंडीशन है साहब, तो मतलब मैं आ, साथ में एक काम करूं, जिस पॉइंट पर वो टच करेगी, जिस पॉइंट पर वो टच करेगी उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकालूं। तो पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स कैसे निकलेंगे बच्चों, टच करेगी तो x की वैल्यू निकालिए, x की value minus b minus b plus minus discriminant जो कि है जीरो। भाई आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स कैसे निकालते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन फार्मूला लगा देते हैं, यहाँ पर x equals to minus b plus minus under the root of discriminant जो कि नेचुरली जीरो है क्योंकि लाइन तो ellipse को टच कर रही है, और डिनोमिनेटर में आएगा two times of a square m square plus b square. बच्चों टू ऊपर नीचे से कैंसिल हो जाएगा, फाइनली आ जाएगा आपके पास में m c a square upon a square m square plus b square. ये आपके पास में आ रहा है बच्चों साहब, कब ये इस पर लाइन इसे टच कर रही है, तो ये आपके पास में एक्स कोऑर्डिनेट आया। एक्स कोऑर्डिनेट क्या आया बच्चों, minus m c a square upon a square m square plus b square, yes. और एक्स की जो वैल्यू आई इसे मैं लाइन की इक्वेशन में रखूं, भाई आपको वाई कोऑर्डिनेट भी निकालना है, तो आप ये जो एक्स कोऑर्डिनेट आया कि किस पॉइंट पर वो टच कर रही है, अगेन आप यहाँ पर एक्स की वैल्यू रखकर वाई की दो वैल्यूज निकालो, अगर आपने ellipse पर रखा, so for the same value of x you will have two values of y. क्यों? क्योंकि जो एक्स इसका होगा बच्चों वही एक्स इसका होगा, if they both are lying on the double ordinate, but उनमें से एक पॉइंट तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है, दूसरा नहीं है। सो बेटर ये है कि आप इसे लाइन में रखें, because for every unique value of x we have unique value of y as far as the equation of line is concerned, but in case of ellipse we will have couple of values of y. So y की वैल्यू निकालने के लिए बच्चों मैं यहाँ रखता हूँ, और जब मैं यहाँ रखूँगा तो ये हो जाएगा m, और x की वैल्यू कितनी है, minus m into c into a square over a square m square plus b square और प्लस साथ में c। अब इसे आप सिंप्लीफाई कीजिए, और इसे आप जब सिंप्लीफाई करेंगे तो ये minus m square c into a square, क्या ये सही है? बिल्कुल है। और plus c का इधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो c into a square m square plus b square c, और अपॉन में क्या, अपॉन में a square m square plus b square. ये लीजिए साहब, अब कल आपके सामने आ रहा था तो अब दिखने भी लग गया होगा। M का मल्टीप्लाई कर दिया, ये माइनस का हो गया, फिर a square m square c और फिर बी स्क्वायर सी। अभी कुछ कैंसिल हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है बच्चों, ये दोनों आपस में पूरी तरह से कैंसिल हो गए और y की वैल्यू आ गई आपके पास। सो, इस तरीके से बच्चों पॉइंट ऑफ कांटेक्ट जो है ये लाइन उसे कहाँ कट करे सॉरी टच करेगी, उसके कोऑर्डिनेट्स क्या आ रहे हैं बच्चों, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट के कोऑर्डिनेट्स, एक्स कोऑर्डिनेट ये आ गया और वाई कोऑर्डिनेट का जहां तक सवाल है बच्चों वो मैं यहाँ लिखे देता हूँ नीचे, b square c over a square m square plus b square. तो ये मेरे पास में और कुछ नहीं भैया, स्पर्श बिंदु यानी कि संपर्क बिंदु के निर्देशांक आए बच्चों। एक्स कोऑर्डिनेट आपने निकाला, टू से टू कैंसिल हो गया, minus m c a square upon ये, और इसे एक्स लाइन में रख दिया, आपके पास में ये आ गया। तो बच्चों ये आपके पास में किसके निर्देशांक आए, ये आए बच्चों संपर्क बिंदु स्पर्श बिंदु के निर्देशांक। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ें और इस point of contact point of contact के आगे हम थोड़ा सा और आगे काम करते हैं बच्चों। तो यहाँ पर आ, आप देखिए भाई, कंडीशन देखिए आपने कि कब ये given line given ellipse को टच कर रही है, कब ये गिवन लाइन गिवन ellipse को टच कर रही है वो देखिए आपने। So what is the equation of tangent, अगर स्पर्श रेखा के समीकरण के बारे में बात की जाए, If we talk about the equation of tangent to the given ellipse, then what I see, I see that it is given uh, something like uh, equation of tangent would be given by y equals to mx plus c, and what about c? C is nothing but under the root of a square m square plus b square. ये आपके पास में बच्चों c की वैल्यू आई है। यस, उस बेसिस पर ये इक्वेशन ऑफ टेंजेंट आ गई आ गई। Now again you see for the same gradient there are two lines, actually for one one line is for plus and another line is for minus. For the same gradient, for the same slope, एक ही प्रवणता, एक ही ढाल, एक ही ग्रेडियंट, एक ही स्लोप के लिए आपके पास दो लाइंस आ रही हैं, एक प्लस लेकर आएगी, एक माइनस लेकर आएगी, एक प्लस लेकर आएगी और एक माइनस लेकर आएगी, आएगी बिल्कुल आएगी साहब। और ऐसी कोई दो लाइन जिनके स्लोप सेम हो वो एक दूसरे के पैरेलल होती हैं। भाई ऐसी कोई दो लाइंस जो एक दूसरे के पैरेलल हो जो एक दूसरे के पैरेलल हों वो क्या होती है बच्चों, उनके स्लोप सेम होते हैं। अब यहाँ आपके पास में ये जो आ रही है बच्चों, फॉर the same gradient आपके पास में दो लाइंस आ रही हैं, मतलब किसी ellipse पर मैं दो पैरेलल टेंजेंट्स ड्रॉ कर सकता हूं। बच्चों ये मेरे पास में एक ellipse है, सो मैं किसी भी ellipse पर दो पैरेलल टेंजेंट्स ड्रॉ कर सकता हूं। एक टेंजेंट ये आई और दूसरी टेंजेंट ये आई। एक दीर्घवृत्त पर बच्चों, एक ellipse पर मैं दो पैरेलल टेंजेंट ड्रॉ कर सकता हूं। ऐसा ही कुछ कंडीशन आप लोगों ने सर्कल में भी देखा था। सर्कल में भी आप जब दो पैरेलल टेंजेंट्स ड्रॉ करते थे, आप सर्कल में भी दो पैरेलल टेंजेंट ड्रॉ कर सकते थे, वो और वो दोनों tangents particularly diametrically opposite ends पर आया करती थी। यहाँ क्या देख रहे हैं आप, यहाँ पर भी ellipse में बच्चों दो टेंजेंट आएंगे, एक प्लस लेकर आएगी और एक माइनस लेकर, एक प्लस लेकर आएगी और एक माइनस लेकर आएगी। लाजमी है बच्चों, मेरी बात, मेरे ख्याल से आपको बात समझ में आई होगी मैंने क्या कहा बच्चों। यहाँ पर एक बार प्लस लेकर आएगी और एक माइनस लेकर आएगी, और उससे पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट अगर आप निकालें तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट भी दो आएंगे भाई। एक बार एक टेंजेंट की इक्वेशन क्या होगी, y equals to m x plus under the root of a square m square plus b square. एक टेंजेंट तो ये आई और दूसरी टेंजेंट की equation y equals to m x minus a square m square plus b square. So एक टेंजेंट आपके पास में क्या आ रही है और दूसरी टेंजेंट ये आ रही है। ऑब्वियसली दोनों देख लीजिए बच्चों पैरेलल है और दोनों ellipse पर टेंजेंट भी हैं और दोनों पैरेलल भी हैं। और पॉइंट ऑफ कांटेक्ट के बारे में बात की जाए बच्चों तो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट क्या होंगे, देखिए पॉइंट ऑफ कांटेक्ट के बारे में बात की जाए तो जैसे पॉइंट ए के बारे में बात की जाए तो ए के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे बच्चों, माइनस एम और सी की वैल्यू है under the root of a square m square plus b square और बाहर है ए स्क्वायर और अपॉन में क्या a square m square plus b square. So ये तो आपके पास में एक्स कोऑर्डिनेट आया, और जहां तक वाई कोऑर्डिनेट का सवाल है तो वो है बी स्क्वायर सी, और सी की वैल्यू क्या ली बच्चों आपने, a square m square plus b square और अपॉन में a square m square plus b square. So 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 what is this, this is nothing but point A के कोऑर्डिनेट्स आए बच्चों, बिंदु ए के निर्देशांक आए आपके पास, पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स आए। I repeat, मैं भाई आप माइनस लगाया आपने, यहां पर क्या लगाया बच्चों, ये कहां से लिखा मैंने, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट के coordinates minus m c a square upon ये। अब पॉइंट ए के लिए अगर आप देखें तो यहां मैंने प्लस लिखा है, मतलब पॉइंट ए के लिए मैं सी की वैल्यू क्या लेके चल रहा हूं भाई, पॉइंट ए के लिए मैं सी की वैल्यू जो ले रहा हूं बच्चों, ये नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा भैया अगर आपने कुछ भी नहीं किया हो इसमें से तो।
और या फिर कुछ भी छूटा हो तो जरूर उसको नोट डाउन कीजिए। बच्चों आपके पास में फॉर the same gradient दो लाइन्स है जो कि इस ellipse पर टेंजेंट है, मतलब वो दोनों पैरेलल है। अभी पर्टिकुलरली इसके लिए देखा जाए तो सी की वैल्यू मैं अगर रखता हूँ, भाई सी की दो वैल्यूज आ रही है, सी की दो वैल्यूज आ रही हैं जैसा कि आप देख पा रहे थे, ये रही है वो दो वैल्यूज जिसके लाइन टेंजेंट है। अब अगर सी की वैल्यू प्लस लेकर चलता हूँ तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट ये हो जाएगी, हो जाएगी बिल्कुल। और सी की जगह पर आपने रखा under the root A square M square plus B square, और ये अभी ये कैंसिल होकर बच्चों आपके पास में क्या आएगा, आ, ये पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स क्या आएंगे, minus minus M A square over under the root of A square M square plus B square. ये आपके पास में पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स आए। और रही बात बच्चों बी के, ये एक मिनट, ये वाई कोऑर्डिनेट क्या आएगा, वाई कोऑर्डिनेट ये आएगा बच्चों A square M square plus B square. अब यहाँ पर भी आप कर सकते हैं बच्चों, जो पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स आए वो ये आए, पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स ये आ गए बच्चों। यहाँ पर भी आप एक काम कर सकते हैं, आप चाहें तो अगर ए की जगह बी पुट कर देंगे तो बिल्कुल वही कोऑर्डिनेट्स आएंगे जो आपको वहां मिले थे, कहाँ, सर्कल में। ये तो पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स है। ऐसे ही अगर पॉइंट बी की बात की जाए तो पॉइंट बी के लिए सी की वैल्यू कितनी होगी, minus of under the root of A square M square plus B square. बच्चों ये आपके पास में सी की वैल्यू आई पॉइंट बी के लिए, उससे टेंजेंट ये आई, और पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट यदि आप निकालेंगे बच्चों तो वो आपको यहाँ पर मिलेगा प्लस, आप सी की जगह रखकर देख लीजिए, सी की जगह ये रखिए बच्चों माइनस साइन सहित, तो आपको मिलेगा ये, और अपॉन में A square M square plus B square ये आया। और यहाँ पर क्या आएगा बच्चों, minus B square under the root of A square M square plus B square. ये आपके पास में बच्चों पॉइंट्स ऑफ कॉन्टैक्ट के कोऑर्डिनेट्स आ गए। कुल मिलाकर कलेक्टिवली अगर बोला जाए बच्चों तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट के कोऑर्डिनेट्स क्या आएंगे, M A square over under the root of A square M square plus B square, और यहाँ पर आएगा बच्चों minus plus B square over under the root of A square M square plus B square. ये आपके पास में किसके कोऑर्डिनेट्स आ गए, आ, आपके पास में बच्चों पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट के कोऑर्डिनेट्स आ गए, स्पर्श बिंदु के निर्देशांक आ गए। वैसे यार ये जो मैंने इतना सब लंबा चौड़ा लिखा था, मैं इसको छोटा एक एक, एक काम कर सकता था मैं, हालांकि इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। यहाँ पर ये समझ गए होंगे कि प्लस के साथ में माइनस लिखना और माइनस के साथ में प्लस। मेरे ख्याल से मैंने थोड़ा सा टाइम वेस्ट किया, अगर मैं थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर सकता था कि अगर लाइन टच कर रही है तो उसकी कंडीशन ये है, और फिर पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट के कोऑर्डिनेट्स ये आएंगे, और A square plus M square A square M square plus B square को हम क्या लिख सकते थे बच्चों, मैं टू से टू तो कैंसिल कर देता हूँ, minus M C into A square, और अपॉन में टू से टू कैंसिल हो जाने पर A square M square plus B square की वैल्यू हो जाएगी सी स्क्वायर। सो यहाँ पर सी से सी भी कैंसिल हो जाएगा, और फाइनली पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट के कोऑर्डिनेट जो इतने बड़े करके लिखे मैंने, उससे अच्छा तो ये रहेगा कि मैं उसे लिख दूँ minus M A square over C, और ऐसे ही यहाँ पर आ जाएगा बी स्क्वायर ओवर सी।
ये वो अननेसेसरी काफी लंबा समय लग रहा था मुझे, क्यों? क्योंकि देखिए c की वैल्यू ये थी, एक्चुअली था ये कि c square की वैल्यू क्या थी, अगर टच कर रही थी तो c square की वैल्यू ये थी साहब। तो आप a square m square plus b square, a square m square plus b square की जगह आप सी स्क्वायर रख सकते थे, a square m square plus b square की जगह आप सी स्क्वायर रख सकते थे। सी से सी कैंसिल हो जाने के बाद आपको यही मिलेगा, वो भी लिख सकते हैं, काफी बड़ा है लेकिन मेरे ख्याल से ये काफी छोटा है, और सी की वैल्यू डायरेक्टली रख देंगे तो आपका काम ही हो जाएगा, बड़ा जल्दी हो जाएगा। तो मैं थोड़ा सा क्षमा चाहूंगा भैया, किसी किसी के जहन में ये बात आई होगी, सर मैं ये सोच रहा था, और वो तो आप जो सोचते हो मैं सोच ही लेता हूं, ऐसे कोई बात है नहीं। कभी कभार मैं थोड़ी अकल मैं थोड़ा अकलमंद ना होते हुए मेरी अकल मंद हो जाती है। एनीवेज, तो ये आपके पास में बच्चों पॉइंट ऑफ कांटेक्ट के कोऑर्डिनेट्स आए हैं, यानी कि स्पर्श बिंदु के निर्देशांक आए हैं। इसे इसे सब कुछ जो है उन्हें नोट डाउन जरूर कर लीजिए बच्चों। और लाइन कब टच करेगी ये भी आपको समझ में आ चुका है। और ऐसे इस ये जो फंडा हम लोगों ने पढ़ा बच्चों, इस पर बेस्ड तो हम लोग काफ़ी सारे सम्स सर्कल में भी कर चुके हैं, पैराबोला में भी कर चुके हैं। चलिए एक दो सम्स के साथ में हम लोग वार्म अप कर लेते हैं। Find condition for which this line L x plus M y plus N is equals to zero touches this ellipse. बताइए साहब की क्या कंडीशन होगी ऐसी कि ये गिवन लाइन इस गिवन ellipse को टच करे। वीडियो को रोकिए और करिए भाई। इससे आपको अगर करना है तो आपके पास में दो तरीके। आप एक काम कीजिए, आप दोनों की इक्वेशंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लीजिए और डिस्क्रिमिनेंट को जीरो कर दीजिए। भाई आप दोनों की इक्वेशंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लीजिए और डिस्क्रिमिनेंट को जीरो कर दीजिए। ये तो वो तरीका जो आप ऑलरेडी यूज कर चुके हो, तो क्यों ना मैं उसी का फायदा उठाकर इस गिवन लाइन को y equals to m x plus c की फॉर्म में लिखूं, तो ये होगा और यहाँ पर कुछ ऐसा होगा। I have taken y on one side and thereafter I have divided whole equation by m so that I will be getting something like this. Now I'm going to compare this equation with y equals to mx plus c. If I compare this equation with this expression, then I will see that m is equals to minus L over m, and what about c? Value of c is बच्चों minus n over m. आपने देखा कि m की value minus L upon m है और c की वैल्यू ये है। अब ये लाइन इसे टच करे तो उसकी कंडीशन क्या है साहब, c is equal to है बच्चों plus minus under the root of a square m square plus b square, यही कुछ है। अभी c की वैल्यू कितनी बच्चों, minus n over m is equal to plus minus under the root of a square, और m square के बारे में जहां तक सवाल है बच्चों तो वो है ये, और साथ में है बच्चों ये। अब आप चाहें तो दोनों तरफ स्क्वायर कर दीजिए, स्क्वायर कर देंगे, एन स्क्वायर आ जाएगा और इधर आ जाएगा बच्चों a square L square plus b square m square. So this would be the condition for which the given line will be touching the given ellipse. ये लाइन इसको कब टच करेगी उसकी कंडीशन आ गई बच्चों, समझ में आया होगा आपको मेरे ख्याल से।
नोट डाउन कर लीजिए। एक और सम लिखिएगा। बोले बच्चों, यहां आपको बोला है कि find equation of tangent on ellipse nine x square plus sixteen y square is equals to one forty four. Find equation of tangent on this ellipse which is inclined at angle forty-five degree with x axis, जो कि x axis के साथ पैंतालीस डिग्री का कोण बनाती है। वीडियो को रोकिए और करिए। बच्चों देखिए, ये जो इक्वेशन है इसे मैं अगर थोड़ा सा सिंप्लीफाई करूं तो यहाँ पर मुझे कुछ ऐसी स्थिति मिलेगी। अभी ए स्क्वायर की वैल्यू सिक्सटीन आ गई, बी स्क्वायर की वैल्यू नाइन आ गई, आ गई साहब। अब ऐसी कोई लाइन जो एक्स एक्सिस के साथ में एंगल पैंतालीस डिग्री बना रही हो, मुझे ऐसी लाइन बतानी है जो इसे गिवन ellipse को टच कर रही है। मतलब कैसी पिक्चर बनेगी? ये रहा साहब ellipse, ये रहा ellipse. अब आपको ऐसी लाइन बतानी है जो एक्स एक्सिस के साथ में कितना एंगल बनाए, पैंतालीस डिग्री, और इस ellipse को टच भी करे। तो क्या पिक्चर बनेगी? ये रहा ellipse. अब पैंतालीस डिग्री का एंगल ऐसी भी लाइन हो सकती है और बच्चों वो ऐसी भी हो सकती है, हो सकती है कि नहीं भाई? पैंतालीस डिग्री का एंगल बनाए तो पैंतालीस डिग्री हो सकता है ऊपर की तरफ बने, हो सकता है पैंतालीस डिग्री बच्चों नीचे की तरफ बने, दोनों स्थितियां पॉसिबल हैं। सो, आप अगर m की वैल्यू, एक केस होगा बच्चों टेन फोर्टी फाइव, m की वैल्यू टेन फोर्टी फाइव, तो पहला केस मैं लेता हूं बच्चों जब m की वैल्यू टेन फोर्टी फाइव और टेन फोर्टी फाइव डिग्री पर होता है one. So equation of tangent क्या होगी? Y equals to m x, y equals to m x plus minus under the root of a square into m square plus b square. अभी इसको आप सॉल्व करेंगे बच्चों तो y equals to x plus minus five. आपके पास में दो लाइंस आ गई है, ये दो लाइंस आ गई बच्चों, आ गई। और एक केस ये भी पॉसिबल है बच्चों कि m equals to कितना हो, वो पैंतालीस डिग्री नीचे की तरफ बने, तो ये माइनस वन हो जाएगा। तो इस केस में y equals to कितना हो जाएगा बच्चों, m x plus under the root sixteen into m square plus b square. अब इसको सॉल्व करेंगे then again you will get two tangents बच्चों। आपको कुल मिलाकर जो पिक्चर गिवन है उस पिक्चर के हिसाब से चार टेंजेंट्स मिलेंगी। चार क्यों मिलेंगी बच्चों? पैंतालीस डिग्री का एंगल बनाने वाली एक टेंजेंट ये रही और पैंतालीस डिग्री का ही एंगल बनाने वाली बच्चों एक टेंजेंट इधर भी रही। पैंतालीस डिग्री का एंगल बनाने वाली एक टेंजेंट ऊपर है, एक टेंजेंट नीचे है। ऐसे ही माइनस फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल बनाने वाली एक टेंजेंट इधर है और एक टेंजेंट बच्चों इधर है। इसलिए कुल मिलाकर आपको चार टेंजेंट्स मिलेंगी।
पैंतालीस डिग्री का एंगल बनाने वाली एक टेंजेंट ये है, एक टेंजेंट ये है, माइनस फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल बनाने वाली एक टेंजेंट ये है और एक टेंजेंट ये। How many total tangent we people are getting? We people are getting बच्चों फोर टेंजेंट्स, चार स्पर्श रेखाओं की प्राप्ति आपको हो रही है। आपको बच्चों चार टेंजेंट्स की इक्वेशन मिल रही है, और क्यों मिल रही है मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आया होगा बच्चों। एक प्रॉब्लम और करिएगा, एक प्रॉब्लम और करिएगा। Determine determine equation of tangent, determine equation of tangent on ellipse three x square plus two y square is equals to one. Determine equation of tangent on uh, given ellipse which is perpendicular to which is perpendicular to given line, जो given line के लंबवत है। वीडियो को रोक करके कीजिए बच्चों। देखिए आप इस ellipse पर, भाई देखिए यहाँ पर ये एक आपको ellipse गिवन है और ये आपको एक लाइन गिवन है, ये एक लाइन गिवन है। अब आपको ऐसी लाइन बतानी है जो उस लाइन के परपेंडिकुलर भी और उसको टच भी कर रही है। तो ऐसी बच्चों एक टेंजेंट ये आएगी और एक टेंजेंट ये आएगी, है आएंगी दो टेंजेंट आएंगी भाई जो ellipse को टच भी करे। अब ellipse को टच करने वाली तो इनफाइनाइट लाइंस हैं और उस लाइन के परपेंडिकुलर वैसे भी इनफाइनाइट लाइंस है। अब अपने को तो वो लाइन देखनी जो उसके परपेंडिकुलर भी इसको टच भी करे। ऑब्वियसली वो दो होंगी क्योंकि for the same gradient we do have two tangents, we have two lines which are touching the given ellipse. So first of all you write this ellipse equation into the standard form, that is in form of x square over a square uh, plus y square over b square is equals to one. By x square upon a square plus y square upon b square is equals to one. अब आपने ये है बच्चों इसे कंपेयर कर लेंगे तो ए स्क्वायर की वैल्यू तो वन बाय थ्री आ गई, बी स्क्वायर की वैल्यू वन बाय टू आ गई, और गिवन लाइन के परपेंडिकुलर लाइन की इक्वेशन होगी बच्चों five x minus four y plus मैंने मान लिया लेमडा इक्वल्स टू जीरो। भाई उस गिवन लाइन के परपेंडिकुलर फॉर the given किसी भी लाइन के परपेंडिकुलर लाइन अगर आपको निकालनी है बच्चों तो एक्स और वाई के कोफिशिएंट्स को इंटरचेंज कर दीजिए, किसी एक के आगे माइनस लगा दीजिए, कांस्टेंट को भी चेंज कर दीजिए। कर दिया आपने, और उससे y की वैल्यू आ जाएगी साहब five by four plus lambda, ये लाइन ये आ गई बच्चों। अब इससे आप कंपेयर करेंगे तो m की वैल्यू आपको मिल गई फाइव बाय फोर और c की वैल्यू मिल गई लेमडा बाय फोर। और भैया ऐसा है कि आपने y की वैल्यू ये लिख दी, m की वैल्यू आ गई, c की वैल्यू आ गई। अब ये लाइन टच करे तो उसके लिए कंडीशन ये है साहब कि c is equal to होता है plus minus under the root of a square m square plus b square.
और यहाँ पर c का काम कर रहा है बच्चों लेमडा बाय फोर, ये प्लस माइनस, और a square का काम कर रहा है बच्चों one by three m square, m की वैल्यू है फाइव बाय फोर जिसका स्क्वायर कर देंगे तो ट्वेंटी फाइव बाय सिक्सटीन आएगा, plus b square, b square की वैल्यू बच्चों वन बाय टू है। क्या आपको बात समझ में आ रही है? आ रही है साहब। सी की वैल्यू है लेमडा बाय फोर, सी की value lambda by four plus minus under the root a square m square plus b square. अभी आप एल सी एम ले लीजिए बच्चों, now you will get two values of lambda, obviously two values of lambda would be there, और वो जो लेमडा की दो वैल्यूज आएंगी यहाँ से, वो लेमडा की दो वैल्यूज आप यहाँ फीड कर देंगे, you will get the answer. By given line के perpendicular change the coefficient of x and y and put the constant, put another constant over there, and thereafter आपने y equals to mx plus c की फॉर्म में लाइन को लिख दिया, ellipse को भी आपने standard equation x square upon a square plus y square upon b square equals to one की फॉर्म में लिख दिया। उसके बाद में क्या किया मैंने, कंडीशन ऑफ टेंजेंसी मैंने लगाई है, कर लीजिएगा इसे। चलिए अब मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ता हूं, एक और सम कीजिएगा बच्चों, find out equation of tangent, find out equation of tangent on following ellipse, on following ellipse. अब ellipse की इक्वेशन भी मैं लिखूं तो चलिए साहब, find out equation of tangent on following ellipse which passes through point two comma five, जो पॉइंट टू कॉमा फाइव से पास होती है। वीडियो को रोक कर कीजिए बच्चों। यहां पर आप देखिए तो ये जो पॉइंट टू फाइव है वो इस ellipse के कहीं बाहर है, वो ellipse के बाहर है बच्चों। ये जो पॉइंट है वो पॉइंट ellipse के बाहर है। ऑब्वियसली इस पॉइंट से ellipse पर मैं दो टेंजेंट खींच पाऊंगा, मैं उस पॉइंट से बच्चों ellipse पर कितनी टेंजेंट खींच पाऊंगा, दो। Since the point is lying outside the ellipse, चूंकि बिंदु दीर्घवृत्त के बाहर है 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 और वो कैसे मालूम पड़ेगा आपको पहचानना है। आप एस वन निकालिए, x की जगह पर एक्स वन, y की जगह पर वाई वन रख दीजिए। ये करिए बच्चों, ये पूरी एक्सप्रेशन की वैल्यू पॉजिटिव और it implies the given point is lying outside the ellipse. ये एस वन आ गया बच्चों। अब एस वन आ जाने के बाद में क्या करोगे आप, एस वन आ जाने के बाद आपके पास में एस वन आ गया, उससे आपको मालूम पड़ गया पॉइंट उसके बाहर है। तो अब एक काम करते साहब, मैं मान लेता हूँ इक्वेशन ऑफ टेंजेंट जो है साहब y equals to plus minus under the root of a square m square plus b square है, ये है बच्चों। और आप यहाँ से अगर ए स्क्वायर की वैल्यू निकालोगे तो वो वन बाय थ्री आएगी और बी स्क्वायर की वैल्यू निकालेंगे तो वो वन बाय फोर आएगी। लगे यहाँ तो मैं एक छोटी सी बात बता दूं, यहाँ पर किसी किसी के जहन में आया होगा कि सर ये जो पिछला वाला आपने सम किया था इसमें ए स्क्वायर की वैल्यू कम थी, बी स्क्वायर की वैल्यू ज़्यादा थी, मतलब एक्स एक्सिस उसकी माइनर एक्सिस है, वाई एक्सिस उसकी मेजर एक्सिस है, तब भी क्या यही कंडीशन आएगी? तो यही आएगी।
किसी किसी के दिमाग में आया होगा। और मैं बोलता हूं बच्चों, जितना सोच सकते हो सोचो, क्योंकि जो सोचते हैं वही आगे बढ़ते हैं। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। आप मोनोटोनसली सामने वाले पर बिलीव मत करो, मैं तो क्लियर बोलता हूं, आप किसी पर भी, अपने आप से ज़्यादा किसी पर भी बिलीव मत करो, मुझ पर भी नहीं करो, अपने आप पर बिलीव करो। हो सकता है मैं कहीं कोई गलती करूं, हो सकता है कि मैं करता हूं, और मैं गलती करता हूं, मैं अपनी गलती को कन्फेस करता हूं। मुझसे स्पेलिंग मिस्टेक्स होती हैं, मुझसे कैलकुलेशन मिस्टेक होती हैं, मैं प्रॉब्लम को नोट डाउन करने में गलती करता हूँ। ये मेरे साथ में बड़ी कि मैंने कोई प्रॉब्लम सोची, दिमाग लगाया, मैंने खुद ही ने प्रॉब्लम बनाई और बाद में मालूम पड़ा मैं खुद ही उस प्रॉब्लम के डाटा को चेंज कर देता हूँ सॉल्व करते करते। तो ये होता है। आप लोग इस बात के साक्षात गवाह हैं जो बाकायदा ललित सर के लेक्चर्स अटेंड करते हुए आ रहे हैं। तो this is the thing which I am used to I used to suffer, but आप सोचिए कॉन्सेप्चुअली भैया किसी किसी के ध्यान में आ सकता है सर ए स्क्वायर कम है बी स्क्वायर ज़्यादा, तब भी क्या ये रिलेशन लगेगा सर, यहाँ तो एक्स एक्सिस माइनर हो गई वाई एक्सिस मेजर, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अभी आप लोगों ने जब ये रिलेशन डिराइव किया था कि कब वो कट करेगी, कब टच करेगी, कब उसके बाहर होगी, तो उस समय आपने कहीं पर भी कुछ ऐसी कंडीशन नहीं ली कि ए ग्रेटर देन बी है या बी ग्रेटर देन ए है, कहीं ली नहीं। सो इररिलेवेंट कि कौन सी एक्सिस मेजर एक्सिस है, एक्स या वाई। मैं वापस से सम पर आ रहा हूं बच्चों। चलिए इक्वेशन ऑफ टेंजेंट ये होगी। अभी आप देखें तो ए स्क्वायर की वैल्यू वन बाय थ्री और वाई एक्सिस की वैल्यू वन बाय टू, और चूंकि वो टेंजेंट बच्चों टू कॉमा फाइव से पास हो रही है इसलिए टू कॉमा फाइव इसको सेटिस्फाई करेगा। प्लस माइनस ए स्क्वायर की वैल्यू वन बाय थ्री और ये एम स्क्वायर और यहाँ पर बच्चों वन बाय फोर। अभी आप जो है इसे five minus two m is equal to ये लेंगे तो four m square plus three upon three four जा ट्वेल्व। भाई फोर का मल्टीप्लाई यहाँ करा, थ्री का मल्टीप्लाई करा, यहाँ आ गया बच्चों। और उसके बाद आपको ट्वेल्व, अब आप स्क्वायर कर दीजिए, दोनों बाजू स्क्वायर कर दीजिए बच्चों, twenty five plus two four जा टू टू जा, मतलब ये फोर एम स्क्वायर और फाइव टू जा टेन टू जा ट्वेंटी एम, और राइट हैंड साइड पर four m square plus three upon twelve. बच्चों आपने टू फाइव से पास होने वाली टेंजेंट लिखी, वो ये आई। एल सी एम लीजिए, पहले तो इसको इधर ले आइए, फिर दोनों तरफ स्क्वायर कर दीजिए, स्क्वायर कर देंगे ये आएगा, फिर सर आप ट्वेल्व का मल्टीप्लाई कर देंगे, ट्वेल्व फोर जा कितना होता है बच्चों forty eight m square, twelve four जा होता है forty eight m square minus twelve twenty जा टू, एक सेकेंड आपके पास में ये हो जाएगा टू फोर्टी एम और ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव जा thirty. Am I correct? Let me see बच्चों, four m square into twelve forty eight m square, twenty twelve जा टू फोर्टी, ट्वेंटी फाइव ट्वेल्व जा थर्टी, और आर एच एस पर बच्चों और कुछ नहीं, वही है जो होता था।
अब आप इसे सिंप्लीफाई कर लीजिए और थोड़ा सा भैया ये चेक कर लीजिएगा, मैं फिर बोल रहा हूँ कि अब अगर कहीं कोई गलती हो जाए तो वो गलतियों को आप सुधार लीजिए। हाँ, हम लॉजिक समझ लेंगे, कॉन्सेप्ट समझ लेंगे, फंडामेंटल समझ लेंगे, हमारी अप्रोच क्या होनी चाहिए हम वो समझ लेंगे। हमने एम स्क्वायर को इसमें से माइनस किया बच्चों तो फोर्टी फोर एम स्क्वायर और बाकी माइनस टू फोर्टी एम ही है, उसमें तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और यहाँ से बच्चों थर्टी में से थ्री जाएंगे तो ट्वेंटी सेवन आएंगे, यही कुछ आएगा। अब आप यहाँ से ऑब्वियसली m की आपके पास में दो वैल्यूज आएंगी, आपके पास में बच्चों m की दो वैल्यूज आएंगी और m की दो वैल्यूज जो भी आएंगी, मान लीजिए एक वैल्यू अल्फा आ गई और एक वैल्यू बीटा आ गई, सपोज कर लीजिए बच्चों भाई m की दो वैल्यूज आएगी, एक एक अल्फा और एक बीटा। अब क्या करेंगे बच्चों, ये जो दो वैल्यूज आई हैं वो <coughs> सॉरी m की दो वैल्यूज आएंगी बच्चों, एक अल्फा आएगी और एक बीटा आएगी। मैं पहले ये चेक कर लूँ फिर से एक बार और। भैया टू फाइव से पास हो रही थी, आपने सेटिस्फाई कराया, इसको इधर लेकर आ गए, स्क्वायर करेंगे स्क्वायर करेंगे, टू फाइव ज़ा टेन, टू ज़ा twenty m, right hand side पर ये होगा। आपने इसको मल्टीप्लाई कर दिया, फाइनली आएगा। You will have two values of m, maybe alpha beta, maybe m one m two, और वो जो दोनों वैल्यूज आएंगी उन दोनों वैल्यूज को बच्चों आप यहाँ रख देंगे। ऑब्वियसली ए स्क्वायर की बी स्क्वायर की वैल्यू भी रखेंगे, आपके पास में टेंजेंट आ जाएंगी, आ जाएंगी बच्चों। लेकिन यहाँ एक बात है, आप m की एक वैल्यू रखोगे अल्फा तो आपको प्लस माइनस लेकर एक आंसर आएगा, मतलब आपके पास में दो आंसर्स आ जाएंगे। भाई जैसे आपने m की वैल्यू अल्फा रखी, अभी एक मिनट के लिए मैं अभी इसकी वैल्यू नहीं निकालूंगा बच्चों, वो थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। m की दो वैल्यूज आई, अल्फा रखी आपने तो इक्वेशन क्या आ गई, y equals to alpha x plus minus under the root of a square m square, और m की वैल्यू अल्फा है, ए स्क्वायर एम स्क्वायर है प्लस बी स्क्वायर, ये, और बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी है one by four, b square की वैल्यू है वन बाय फोर। सो आपके पास में ये आ गया। अब दो टेंजेंट तो यही आ गई आ गई। अब आप भेजा लगाइए जरा, सेम ग्रेडियंट की दो लाइंस आ रही हैं भाई, एक प्लस लेकर आ रही है, एक माइनस लेकर आ रही है, मतलब क्या हो रहा है बच्चों, सेम ग्रेडियंट की दो लाइंस आ रही हैं। अब सेम ग्रेडियंट की दो लाइंस आ रही है मतलब दो पैरेलल टेंजेंट्स आ रही है। सेम ग्रेडियंट की दो लाइंस आ रही है मतलब दो पैरेलल टेंजेंट्स आ रही है। दो पैरेलल टेंजेंट आना कोई पाप नहीं है, ellipse पर दो पैरेलल टेंजेंट होती हैं, लेकिन ये इमेजिन करो कि ellipse पर दो पैरेलल टेंजेंट है और वो दोनों पॉइंट टू कॉमा फाइव से पास भी हो रही हैं, दो पैरेलल लाइंस हैं और वो एक ही कॉमन पॉइंट से पास हो रही हैं। Is that possible? No.
रिपीट कर रहा हूं, you will have two values of m। भाई वो इरेशनल वैल्यूज होनी चाहिए मेरे ख्याल से, यहाँ पर कुछ कैंसिल वैंसल भी नहीं हो रहा है। ये इवन था, ये इवन था, ये ट्वेंटी सेवन ने पंगा दे दिया, ये दोनों तीन से डिवाइड हो रहे थे, ये तीन से डिवाइड नहीं हो रहा, तो हमारी उलझन है। मैं जो कह रहा हूँ बच्चों आपसे वो ये कह रहा हूँ कि यहाँ पर m की आपके पास में दो वैल्यूज आई, एक आई अल्फा, आपने वो वैल्यू अल्फा यहाँ रखी, इक्वेशन आपके पास में ये आई। अब आपके पास में दो टेंजेंट आई, एक प्लस लेकर और एक माइनस लेकर, एक प्लस लेकर और एक माइनस लेकर। अब सेम ग्रेडियंट की दो पैरेलल टेंजेंट कैसे आ सकती हैं यार? दो पैरेलल टेंजेंट आ सकती थी, पर वो दोनों पॉइंट टू कॉमा फाइव से पास हो, वो तो नहीं होगा। सो, होगा क्या, आपके पास में यहाँ पर दो टेंजेंट जो आएंगी, ऑब्वियसली उनमें से एक टेंजेंट ऐसी होगी जिसको टू फाइव सेटिस्फाई करेगा और एक को नहीं करेगा। सो, आप टू फाइव रख कर देखेंगे, जिसको टू फाइव सेटिस्फाई करे वो वाली लेंगे। अगर प्लस वाला करेगा तो निश्चित बात है माइनस वाला नहीं करेगा, और अगर माइनस वाला करेगा तो निश्चित बात है प्लस वाला नहीं करेगा। ठीक इसी तरह से जब आप बीटा रखेंगे, so beta x again for the same gradient, for the same gradient मेरे पास में दो टेंजेंट आएंगी, दो टेंजेंट आएंगी। अब आप एक ही ग्रेडियंट बीटा की दो टेंजेंट्स लिखें उसमें कोई पाप नहीं है। आप एक ही ग्रेडियंट बीटा की दो टेंजेंट्स लिखें उसमें कोई पाप नहीं है। पाप कहाँ हो रहा है, कहाँ हो रहा है पाप? पाप हो रहा है यहां पर कि आप दोनों पैरेलल हैं और दोनों पॉइंट टू कॉमा फाइव से पास हो रही हैं, ये पॉसिबल नहीं है और ये पॉसिबल नहीं है। इसलिए अगेन यहाँ पर आपके पास में दो जो टेंजेंट आएंगी आप उनको उनमें टू फाइव रखकर देखेंगे और आप देखेंगे कि फिर उनमें से एक सेटिस्फाई करेगा एक नहीं। निश्चित बात है कि अगर प्लस वाले ने करा तो माइनस वाला नहीं, और माइनस वाला है बच्चों तो प्लस वाला नहीं। यदि प्लस वाले ने सेटिस्फाई करा तो माइनस वाला नहीं करेगा, और यदि माइनस वाले ने करा तो प्लस वाला नहीं करेगा। दो टेंजेंट। और ऐसा क्यों हो रहा है कि आपके पास में चार, ऐसा हुआ क्यों? उसके पीछे एक रीजन ये है कि एक्चुअली ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन थी। आपने क्या करा इसको, आपने चूंकि प्लस माइनस था आपने स्क्वायर किया, और आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन के एक्सपीरियंस के आधार पर यह कह सकते हो कि जब भी कभी हम किसी इक्वेशन जब भी कभी हम किसी इक्वेशन का स्क्वायर करते हैं तो फिर हमें एक्स्ट्रा रूट भी मिलते हैं। भाई जैसे मैं आपको याद दिलाऊं, यदि मैं बोलूं कि आप x बराबर टू के रूट्स निकालिए तो आप बोल दोगे उसमें कौन सी बात साहब टू ही आएगा। लेकिन कोई व्यक्ति बोलता सर मैं इसको स्क्वायर करता हूं और फिर मैं स्क्वायर रूट लेता हूं, तो उससे उसको प्लस टू भी आएगा माइनस टू भी आएगा, तो इससे दो रूट्स आएंगे। क्योंकि उसने क्या करा, उसने actually x equals to two का रूट नहीं निकाला, उसने x square equals to four को सॉल्व किया। अब x square equals to four को सॉल्व करोगे तो प्लस टू भी आएगा माइनस टू भी, प्लस टू तो इसको सेटिस्फाई करेगा, माइनस टू नहीं करेगा।
तो वो बात हम लोग सब बच्चों वहाँ पर भी देख चुके हैं कि यदि यदि क्या हो रहा है, आपने किसी इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए उसके रूट्स निकालने के लिए अगर आपने उसमें कहीं ना कहीं बीच में स्क्वायर किया तो आपको एक्स्ट्रा रूट भी मिल सकते हैं। तो वही मैं बोल रहा हूँ बच्चों, यहाँ पे रूट्स आप निकाल दीजिए, एक अल्फा आएगा एक बीटा आएगा, आपके पास में अल्फा रखने से टेंजेंट की इक्वेशन क्या आएगी। अब दो पैरेलल टेंजेंट हो सकती थी पर वो दोनों टेंजेंट टू फाइव से पास हो वो संभव नहीं है। अगर ये टेंजेंट है तो इसके पैरेलल एक और टेंजेंट होगी, लेकिन एक टू फाइव से पास होगी दूसरी नहीं होगी। उसी तरह से ये अगर टेंजेंट है तो इसके भाई ये अगर टेंजेंट है तो इसके पैरेलल भी एक टेंजेंट होगी, ये टेंजेंट है तो इसके पैरेलल भी एक टेंजेंट होगी, इसलिए दो आपके पास में टेंजेंट आ रही है, पर उनमें से ये ऐसी है जो यहाँ से पास हो रही है, ये नहीं है, तो इन दोनों में से एक आएगा। ठीक इसी तरह से एक ये टेंजेंट एक ये टेंजेंट है, दोनों टेंजेंट है, लेकिन इनमें से टू फाइव से पास हो रही है ये वाली, ये नहीं। सो आपके पास में ये आएगा पर ये नहीं आएगा।